पिता की हत्या का बदला लेने के लिए नाबालिक ने किया था मड़ा मामला खर्खोदा क्षेत्र के गाउप जटोला का है जहां साथ जून को जमानत पर आये अमित की गोलिया मार कर हत्या कर दी गई थी मृता के पिता जगबीर के अनुसार अमित की हत्या का आरोप गाउप के ही दो युवकों पर लगा था खर्खोदा थानाक शेत्र के सैदपूर पुलिस चौकी इंचाज अनिल कुमार ने बताया कि गाउप जटोला में हुए गोली हत्या कांट के आरोप में रविवार की सुबह हनुमान मंदिर के पास से एक नाबालिक को गिरफतार किया गया है नाबालिक के पास से अवैद हत्यार भी बरामद हुआ है जिससे नाबालिक ने अमित को गोलिया मार कर हत्या की थी सैदपूर चौकी इंचाज अनिल कुमार का कहना है कि आरोपी ने अपने द्वारा किये गए अपराथ को स्वीकार करते हुए बताया कि पिता की मौत का बदला लेने के लिए मड़किया था हत्या में समलिप तन्य आरोपियों को भी जल्दी ही गिरफतार कर लिया जाएगा वरस 2018 में इसके पिता की हत्या करने में मर्त कमीत गिरफतार हुआ था जो जमानत पर था इसने अपने पिता की हत्या का बदला लेने के लिए इसका साथ तारीक को मड़किया ये मुताबिक जब इतक जनम परमान पर तरह वाया है उसके मुताबिक नाबालिक है हाँ जी सत्यार से इसने गोली मारी थी वो इससे बरामद किया गया वरस 2018 में इसके पिता की हत्या के आरोप में मर्तक अमीत गिरपतार हुआ था दोशी की रंजिश रखते वेश नहीं हत्या की है